हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? आई होप सब अच्छे होंगे। तो आज बनाते हैं दम आलू की सब्ज़ी, जो कि बहुत ही यम्मी होती है। उसके लिए मैंने आलू लिए हैं। उनको जो आलू है आप छोटे ही लेना और नहीं है तो उन्हें कट कर लीजिएगा। तो इनको छील लिया है मैंने, पहले उबाला है, छीला है, उसके बाद धीरे धीरे फोक से ना इसमें आपको छोटे छोटे होल बनाने हैं। ये आप टूथपिक की सहायता से कर सकते हैं, फोक से कर सकते हैं। अच्छे से कोई भी स्पेस नहीं छोड़ना है। धीरे धीरे इसमें होल बना लेंगे और चलते हैं इसे बनाने के प्रोसीजर में। तो देखिए इसमें कढ़ाई में मैंने ना पूरियाँ तली थी, तो मैंने सोचा फिर इसी तेल में मैं बना लेती हूँ। तो ध्यान से इसमें स्टेप बाय स्टेप डालिएगा ये आलूओं को। और हम क्या करेंगे, पहले तेल को अच्छे से तेज़ गरम करेंगे, उसके बाद जब इसमें आलू डाल देंगे तो इसको मीडियम कर देंगे। और इस इन आलूओं को हमें मीडियम गैस पर रेड होने तक धीरे धीरे पकाना है। आप इस तरीके से अगर दम आलू की रेसिपी बनाएंगे तो आप यकीन मानिए ये बहुत टेस्टी लगेगी, बनती बहुत अच्छी है और इजी रेसिपी है और जल्दी बनती है। देखिए सभी आलू रेड हो गए हैं, यानी कि ये आधे पक चुके हैं और आधे हमें इनको और पकाना था। और पकाने के बाद में अच्छी तरह से इनको निकाल लिया है। तो मसाले यूज़ करेंगे हम। सबसे पहले मैं इसमें डालूँगी बेसल लीफ, तेज़ पत्ता है ये, साथ में बड़ी इलायची, थोड़ा सा सूखा धनिया और थोड़ी सी काली मिर्ची, जिससे कि इसकी जो खुशबू है बहुत अच्छी आएगी। और थोड़ा सा डाला है मैंने जीरा। अच्छे से तड़कने के बाद हम इसमें थोड़ी सी हींग डालेंगे, जो कि आपके डाइजेशन के लिए बहुत अच्छी होती है। और जो मैंने प्यूरी बनाई थी, इसमें टमाटर है, प्याज है, लहसुन है, अदरक है, हरी मिर्ची है, सबको एक साथ मिक्स करके मैंने इसकी प्यूरी बनाई थी। इसको हमें अच्छे से पकाना है। इसमें नमक डाल देंगे जिससे जल्दी से पक जाए और गल जाए। तो नमक, हल्दी और मिर्ची, और साथ में डालेंगे हम थोड़ी सी अजवाइन, जो कि मैं हर सब्जी में यूज़ करती हूँ। ये आपके डाइजेशन डाइजेशन के लिए बहुत अच्छा होता है। अब अच्छे से हम इसे चलाते रहेंगे जब तक इसके मसाले पूरी तरह से पक ना जाएं।
थोड़ा थोड़ा रुक करके पकते, पकाते रहिए इसको और धीरे धीरे चलाते रहिए। लोहे की कढ़ाई में बन रहे हैं तो ये वैसे भी बहुत ही टेस्टी बनेंगे, कलर अच्छा आएगा और न्यूट्रिशन भी आपको पूरे मिलेंगे। तो लास्ट में डाला है मैंने गरम मसाला। जब ये पक ग्रेवी पक जाती है ना, तब मैं डालती हूँ गरम मसाला। ये है दही, जिसको मैंने अच्छे से फेंट लिया है और गैस को बिल्कुल कम कर दिया था, दही कम कर दिया है। दही डालते वक्त याद रखें कि गैस को कम कर दें या बंद कर दें, जिससे कि दही फटे ना। इससे बहुत अच्छी ग्रेवी आएगी बनके, बहुत ही रिच और टेस्टी, टेस्ट बढ़ जाएगा इस सब्ज़ी का। तो देखिए, ग्रेवी का कलर ही चेंज हो गया है बिल्कुल। अब हमें इसे अच्छे से चलाना है उसमें बॉयल आ जाएगा, उसके बाद हम इसमें पानी डालेंगे। ध्यान रखिएगा, पानी ज़्यादा नहीं डालना है, लेकिन ज़्यादा कम भी नहीं डालना है। इसका रीज़न ये है कि अगर आप ज़्यादा इसे पतला कर देंगे तो ग्रेवी बनेगी नहीं और कम डालेंगे तो थिक हो जाएगी। इसलिए हिसाब से पानी डालें, बट थोड़ा सा हल्का हमें इसको पतला ही रखना है, हल्का सा पतला, क्योंकि जब तक हम पकाएँगे तो ये रहेगी इसी तरीके से। बट जब आप रख दोगे ना इसे बना के, तो आप पंद्रह बीस मिनट बाद या आधे घंटे बाद देखोगे ग्रेवी अपने आप थिक हो जाती है। तो देखिए बॉयल आ गया है इसमें अच्छे से, जो पानी डाला था वो भी पक गया है इसके साथ और ग्रेवी का कलर चेंज हो गया। धीरे धीरे अब हम इसमें आलूओं को डाल देंगे। याद रखिएगा इस ग्रेवी का पकना बहुत ज़रूरी है, बहुत अच्छे से पकाइएगा इसको। और बस अब हम इसे पाँच मिनट के लिए ढकेंगे। ढकने के बाद फिर निकाल के इसको चलाते रहेंगे और चलाने के बाद मतलब दस मिनट तक आपको इसको पकाना है। ये देखिए, जब इस पर लाल रंग की पपड़ी या तेल दिखने लगी ना, तेल छोड़ दिया इसने, यानी कि ये पक चुका है। इसके मसाले भी ऑब्ज़र्व कर लिए हैं आलू ने और ग्रेवी भी अच्छे से पक चुकी है। तो गाइस ऑलमोस्ट ये सब्ज़ी रेडी है। इसमें हमें डालना है लास्ट में कसूरी मेथी। हाथ, हथेलियों की सहायता से थोड़ा रब करके डालिएगा। ये देखिए बहुत ही अच्छा कलर आया है, बहुत ही टेस्टी सब्ज़ी बनी थी। आप अगर इस तरीके से बनाते हैं तो जल्दी बनेगी, टेस्टी बनेगी। गाइस अगर आपको मेरी वीडियोज़ अच्छी लगती हैं तो प्लीज़ लाइक करें, सब्सक्राइब करें।
ये देखिए कितना प्यारा कलर आया है। ग्रेवी ऑलरेडी थिक होती जा रही है अपने आप ही। सिर्फ मैंने इसे ढक कर के दस मिनट पकाया था। तो चलते हैं इसे सर्व करने के प्रोसीजर पर। तो ये देखिए बहुत ही अच्छी सब्ज़ी बनी थी। गर्मा गर्म इसे सर्व करें। आप इसे रोटी, पूरी, पराठे जो भी आपको पसंद है उसके साथ आप सर्व कर सकते हैं, खा सकते हैं। ये देखिए, तो मिलते हैं मैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। टेक केयर, बाय बाय, खुश रहिए।